Ji, we are going to discuss types of play therapy. So play therapy जो बच्चों के uh, मसाइल को, जो सोशियो इमोशनल मसाइल को हल करने के लिए हम यूज़ करते हैं, इसकी कुछ किस्में हैं। Most types of play therapies fall into one of three categories: directive और स्ट्रक्चर्ड Play Therapy. डायरेक्टेड जो Play Therapy है, इसमें ज़्यादातर रोल जो है वो केयर गिवर का या थेरेपिस्ट का है। वो स्ट्रक्चर्ड प्ले जो है वो बच्चे को ऑफ़र करता है, क्योंकि उसमें उसने उसके जो कॉग्निटिव बिहेवियरल चेंजेस हैं वो लेके आनी होती हैं, तो वो कुछ कैरेक्टर्स खुद ब खुद उसको देगा। जैसे मिसाल के तौर पर अगर बच्चे के साथ किसी ने कोई यानी कोई हरासमेंट का या इस तरह का केस हुआ है, तो वो मिनीएचर्स बच्चे को पकड़ाते हैं और उसको मुख्तलिफ रोल्स प्ले करने को कहते हैं, और एक वक्त आता है कि जो बच्चा वाक़या जो हुआ हो उसको वो इनैक्ट कर लेता है खुद ही। फिर उसके बाद रिलीज़ Play Therapy है। रिलीज़ Play Therapy भी ये है कि बच्चा जो जिसके अंदर प्रेशर्स हैं, डिप्रेशन है, प्रॉब्लम्स हैं, वो उनको कैसे बाहर लेके आए। तो यहाँ भी उसको फ्री स्पीच का और फ्री इमिटेशन का आ, हक दिया जाता है, उसको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं, और जो थेरेपिस्ट है वो दूर बैठ के देखता है कि बच्चा क्या हरकत व सकनात कर रहा है और अपने कैरेक्टर्स को किस तरह से क्या रोल प्ले करवा रहा है, खेल किस तरह का बना रहा है। देखिए, अगर बच्चा प्रेशर में नहीं है तो वो अपनी मर्ज़ी से प्लेफुल चीज़ें बनाता है, उनको एंजॉय करता है। लेकिन अगर वो किसी प्रेशर में है तो वो बार बार उन कैरेक्टर्स की तरफ और उन सोचों की तरफ ज़रूर जाता है जो उसको परेशान कर रही होती हैं। फिर ऑब्जेक्ट रिलेशंस Play Therapy है, ये डायरेक्टिव प्ले का ही एक हिस्सा है कि जिसमें जिस ऑब्जेक्ट या जिस चीज़ के साथ बच्चे को परेशानी आई हुई हो उसको उसके साथ रिलेट करके वो एक स्टोरी बच्चा जो है वो बनाता है। मतलब उसको इनिशिएट जो है वो थेरेपिस्ट करता है और बाद में बच्चा जो है वो फिर उसको मज़ीद फर्दर जो भी उसके साथ करना चाहता है वो करता है। तो थेरेपिस्ट उसको ऑब्ज़र्व कर लेता है कि इस वक्त प्रॉब्लम्स उसके अंदर क्या चल रहे हैं। इसकी बहुत सी किस्में हैं, जैसे एडलेरियन Play Therapy है और जंगियन Play Therapy है। ये सारे थेरेपीज़ स्ट्रक्चर जो है वो इन उनके अंदर इन्वॉल्व है, यानी आप एज ए थेरेपिस्ट एक ख़ास किस्म का जो मटेरियल है वो बच्चे को देंगे और ख़ास किस्म की कुछ एक्टिविटीज़ आप उनको इनिशिएट करवाएंगे, आप शुरू करेंगे, फिर आप पीछे हट जाएंगे। अब बच्चा अपनी मर्ज़ी से चीज़ों को कर रहा होगा और इस तरह से आप अपनी मर्ज़ी के नताइज या ऑब्जर्वेशंस कर सकते हैं। अगला तरीका है नॉन डायरेक्टिव Play Therapy का, जिसको हम चाइल्ड सेंटर्ड Play Therapy कहते हैं। यहाँ कोई डायरेक्शन नहीं है, यहाँ हमारा जो थेरेपिस्ट है वो सपोर्टिव ज़रूर है, लेकिन बच्चे को फ्री प्ले की जो मवाक़े हैं या अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो उसको मुहैया किए जाते हैं। फिर इसमें पेरेंट्स भी शामिल हो सकते हैं, कोई और केयर गिवर भी शामिल हो सकता है। बच्चे को हम इतनी आज़ादी देते हैं कि वो खेले कूदे, मुख्तलिफ़ चीज़ों का इस्तेमाल करें। अब यहाँ भी वो उसको ऑब्ज़र्व ज़रूर करते हैं कि वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको डिपिक्ट कर रहा है मेंटली, या कहाँ जाके वो खामोशी से बैठ जाता है, कौन सी चीज़ें उसको हॉन्ट कर रही हैं, कहाँ उसके प्रॉब्लम्स चल रहे हैं। लेकिन हम उसको डायरेक्टिव प्ले नहीं देते। हमारी कोशिश होती है कि बच्चा अपनी मर्ज़ी से चीज़ों को मैनेज करे। और फिर उसके बाद फैमिली Play Therapy है। इसमें हमारे जो थेरेपिस्ट हैं वो उनके वालिदैन जो बच्चों के हैं उनको भी इन्वॉल्व करते हैं। देखें जो एडल्ट डायरेक्टेड जो सबसे हमारी एक अच्छी इसमें आ, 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 जो हमारी स्ट्रैटेजी है वो है थेराप्ले। थेराप्ले जो है, जब इसमें आप तस्वीर में भी देख रहे होंगे, इसमें खिलौने या टॉयज़ इन्वॉल्व नहीं होते, बल्कि जो पेरेंट है वो बड़ा एक्टिव रोल या केयर गिवर जो भी फैमिली का मेंबर है बड़ा एक्टिव रोल प्ले करता है। जैसे कुछ हरकत व सकनात को इमिटेट करने के लिए कहना, बच्चे की तरफ भाग के आना, उसको हग कर लेना, उसके साथ बातें करना, नॉन वर्बली उसको इन्वॉल्व करना। इसमें ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो नॉन वर्बल होती हैं, यानी हम बच्चे के ब्रेन का वो हिस्सा जो है उसको हम टच करते हैं या इंस्टिगेट करते हैं जो उसके नॉन वर्बल हरकत व सकनात को ज़ाहिर करता है। ये जो बच्चों के दरमियान दू, दूरी पैदा हो जाती है पेरेंट्स से या उनके दरमियान डिजोनेंस पैदा हो जाती है, जिसको हम समझते हैं कि बच्चा बच्चे का एतमाद खो जाता है पेरेंट्स के ऊपर या और उसके कोई प्रॉब्लम्स हैं, तो उसमें ये होता है कि बच्चे के साथ जैसे एक साथ घूमना, हग करना, ताली बजाना, एक साथ की मूवमेंट्स करना, उससे ये इसको हम थेराप्ले कहते हैं, जिसमें हम बच्चों को मुख्तलिफ़ तरह की हरकत व सकनात के ज़रिए उस उस शख्स से जोड़ने की कोशिश करते हैं जहाँ प्रॉब्लम लाई करता है। फिर सेल्फ डायरेक्टेड फीलियल थेरेपी है। अब ये भी पेरेंट्स का इसमें बड़ा रोल है, लेकिन जिस तरह से हमने पीछे कहा था कि इसमें हम फ्री प्ले की बच्चे को जो है वो अपॉर्चुनिटी देते हैं, उसका मटेरियल तो हम ही डिसाइड करते हैं, लेकिन वो फ्री प्ले के साथ अपने पेरेंट्स के साथ मुख्तलिफ़ तरह की बातचीत करके, मुख्तलिफ़ तरह की खेल खेल के वो अपने आप को बेहतर और आज़ाद महसूस करता है।